सो दोस्तों welcome to my new video. तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन से कैसे new email id को क्रिएट कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा। तो इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक बने रहना है, तभी जाके आप new email id को आसानी से क्रिएट कर सकते हैं अपने नेम से। तो चलिए आपको यहाँ पर दिखाते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में यहाँ पर गूगल टाइप की इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आपको इस पर प्रेस कर देना है। इस पर प्रेस करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है जीमेल का ऑप्शन, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप का लोगो भी देखने को आपको मिलेगा। उसके बाद आपको इस वाले लोगो पर प्रेस कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन यहाँ पर राइट साइड में देखने को मिल जाएगा इस टाइप का एक आइकन, तो आपको आइकन पे प्रेस कर देना है अगर आपने पहले से कुछ बना कर रखे है। उसके बाद अब आपको new email id यहाँ पर क्रिएट करने के लिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड अनदर अकाउंट का ऑप्शन। तो सिंपल से आपको ऐड अनदर अकाउंट पर प्रेस कर देना है। उसके बाद अब आपके सामने फिर से इस प्रकार का एक पेज ओपन होगा और आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा, सेट अप email, और यहाँ पर गूगल, यहाँ पर Outlook, hot mail and live यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसी टाइप से आपको ऑर्डर भी देखने को मिलेगा। तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पर गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो गूगल पर प्रेस कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का कुछ इंटरफेस आ जाएगा और आपको यहाँ पर कुछ देर वेट करना है। वेट करने के बाद फिर से आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। अब आपको यहाँ पर new email id बनाने के लिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन। तो क्रिएट अकाउंट पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, एक फॉर my personal use और फॉर वर्क और my business का ऑप्शन। तो सिंपल से अगर आप बिजनेस अकाउंट बनाना चाहते हैं तो बिजनेस पर भी क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आपको फॉर my personal use पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर email क्रिएट करने के लिए जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं क्रिएट अ google account, यहाँ पर इंटर your name और यहाँ पर फर्स्ट नेम और यहाँ पर सर नेम का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम टाइप करना है, जो भी आपका फर्स्ट नेम है, और यहाँ पर लास्ट नेम। उसके बाद अब आपको ये सब टाइप करने के बाद नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट का ऑप्शन, तो नेक्स्ट पर प्रेस कर देना है। तो चलिए मैं नेक्स्ट पर प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद अब आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन इस प्रकार का देखने को मिल जाएगा बेसिक इन्फॉर्मेशन और यहाँ पर enter your birthday and gender का ऑप्शन। तो आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद आपका जो जेंडर यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको जेंडर पर प्रेस करना है और आपको यहाँ पर जो जिस भी जेंडर का आपका है उसको मेल फीमेल आप टैप कर लीजिएगा। उसके बाद अब आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट का ऑप्शन फिर से, तो आपको नेक्स्ट पर प्रेस कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ। अब दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है चूज your Gmail address का ऑप्शन।
पिक अ जीमेल एड्रेस और क्रिएट your own. आप यहाँ पर new email ID को आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर दो टाइप भी दिखाया जाएगा तो आपको अगर ये पसंद है तो आप इसमें से चूज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप create you your own Gmail address का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आपको इस पर प्रेस करके आप अपने जिस भी टाइप से यहाँ पर email एड्रेस को रखना चाहते हो तो आप जीमेल के यहाँ पर रख सकते हैं। तो चलिए मैं अपना इसमें से एक जीमेल को टाइप कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पर प्रेस कर देना है टाइप करने के बाद। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर दिया हूँ। उसके बाद अब आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं जीमेल एड्रेस क्रिएट करने से पहले आपको यहाँ पर एक पासवर्ड को टाइप करना होता है। जैसा कि देख सकते हैं create a strong password, create a strong password with a mixture of letters, numbers and symbols का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो आपको यहाँ पर लेटर, नंबर और सिंबल्स तीनों मिलाकर आपको यहाँ पर एक ऐसा पासवर्ड चुनना है ताकि आपको कोई भी अंदाज़ा ना कर सके, नहीं तो आपका email id को कोई हैक भी कर सकता है। इसके बाद अब आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड को टाइप कर लेना है। मैं अपना पासवर्ड यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। तो चलिए मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप कर लिया। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, नेक्स्ट पर प्रेस कर देना है। तो अब आपको यहाँ पर फिर से कुछ देर वेट करना है। अब आपको यहाँ पर email एड्रेस जैसा कि देख सकते हैं आपका जो email है बन जाएगा। और अब आपको यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा येस I am इन का ऑप्शन। तो I yes I am in पर प्रेस कर देना है। और अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो अभी email आपने क्रिएट किया है वो email आपको यहाँ पर बन के आ जाएगा और आप यहाँ पर इसी टाइप से email को क्रिएट कर सकते हैं। अब आपको फिर से नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, नेक्स्ट पर प्रेस करना है और आपको फिर से यहाँ पर इस प्रकार का पेज ओपन होगा और नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। अब आपको यहाँ पर नीचे यहाँ पर I agree का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो I agree पर सिंपल से आपको प्रेस कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद अब आपको यहाँ पर कुछ देर वेट करना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का फीचर आ जाएगा और आपको यहाँ पर कुछ देर वेट कर लेना है। तो इसी टाइप से आप जो है आसानी से अपने जो है फ़ोन में जीमेल एड्रेस को क्रिएट कर सकते हैं। अब आपको तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस ये सब करने के बाद आपको यहाँ पर बैक हो जाएगा। फिर से आपको यहाँ पर राइट साइड में इस वाले आइकन पर प्रेस करना है और अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी मैंने जो भी email क्रिएट किया वो यहाँ पर आ चुका है। तो अभी मैंने इस न्यू email को क्रिएट किए थे, यहाँ पर जो है मेरा न्यू email आ चुका है। तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में new email ID को क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो कैसी लगी एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई भी समस्या यूट्यूब से या कोई भी अन्य सोशल मीडिया से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करके वहां से संपर्क कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।